हाई फ्रेंद्स इस प्रॉफेसर कार्टिक त्रिवेधी आज आप देख रहे है वह देख रहे है एग्जम्पल ओफ फोर्स वाइपिरेशन दूट एग्जाटेशन आप सपोर्ट वाला जो एग्जम्पल है तो यहाँ पर एग्जम्पल देखे रखा है तो इसको सांती से समझना है एक ट्रेलर है वो एक सड़क पे चल रहा है अब जो सड़क है उसने बोल रहा है वो किस तरीके सी है वो सड़क वो साइन वेव की तरह वो सड़क है ठीक है और वो जो एम्पलिटूड मिल रहा है आपको वो मिल रहा है आपका 0.08 मिटर रहा है तो आपका ट्रेलर है वो एक सड़क के उपर चल रहा है और सड़क है वो इट इस लाइक साइन वेव ठीक है तो यह आपका एग् amplitude of 0.08 meter, so y is given 0.08 meter, and also wavelength is given, that is lambda 14 meter, और वो बोल रहा है, what will be the amplitude of vibration at 60 km per hour, so v is equal to 60 km per hour, और एक चीज़ उसमें बोली है, critical speed find कीजिए, ठीक है, find the critical speed when trailer is traveling on such a profile, ठीक है, तो सबसे पहले critical speed find करें हैं, अब critical speed काप होती है, जब omega is equal to omega n होता है, तो critical speed होती है, तो सबसे पहले omega n find करना होगा, omega n हमें पता होता है, under root of k by m, पर हम जाते है, mg is equal to k delta, that's why I can write, under root of k by m is equal to g by delta, g की value होती है, 9.81 और delta हमें देखे रखा है, 0.1 meter आपको w n मिल जाएगा, ठीक है, उसी तरीके से, now, we know that the time period is equal to wavelength upon velocity, so time period, also I can write time period is equal to 2 pi upon omega n is equal to lambda upon wavelength, lambda upon velocity, sorry, so 2 pi की value 3.14, omega n की value हमें यहां पर मिल गई है, lambda की value उसने 14 meter देके रखी हुई है, तो आपको यहां पर velocity मिल जाएगी, और यह जो मिलेगी आपकी critical speed होगी, ठीक है, क्यों? क्योंकि मैंने यहां पर 2 pi omega की जगा पर 2 pi omega n लिया हुआ है, when omega is equal to omega n, तब आपकी जो speed होती है, उसको बोला जाता है critical speed, that's why it is a critical speed, right? Okay, now, come on to the next question, he says the amplitude, find out the amplitude, हमें पता है कि amplitude का इस तरीके से equation है, पिछले हमने जो वीडियो थे उसमें डिराग किया है, इस तरीके से हमारे पास amplitude का equation है, पूरा का पूरा, तो मैंने आपको बोला था, वो याद रखो, example में काम लगे का, ठीक है, वो ये बोल रहा है कि जब, vehicle की speed 60 km per hour होगी, तो अब amplitude कितना होगा? तो उसने बोला है कि vehicle की speed 60 km per hour होगी, तो सबसे भिले उसको meter per second, मैंने यहाँ पर convert दरके रखा हुआ है, अगेन मैं वो सेमची लूँगा, time period is equal to wavelength upon velocity, time period होता है 2 pi by omega, wavelength upon velocity, ठीक है अब velocity उसने देखे रखी है, इतनी हमल लेनी है, फिर wavelength 14 meter देखे रखा हुआ है, 2 into 3.14 यहाँ से omega मिल जाएगा, जो यहाँ से निकला हुआ है, अब मुझे amplitude find करना है, तो मैंने क्यों omega टुटा, क्योंकि देख लीजी, आप यहाँ पे omega, omega n और zeta की value आपको चाहिए होगी, तो omega n की value तो अल्रेट हमारे पास है, यहाँ पे, omega की नहीं थी, तो इसलिए इस तरीके से निकाली, आप बच्तिये zeta, zeta का क्या करते हो, तो zeta पे आप assumption ले सकते हो, when zeta is equal to 0, when zeta is equal to 0.5, पर आपने यह, take max में आप देखो के, उसने बहुत सारे assumption लेके चला हुआ है, पर हम directly यहाँ पे zeta is equal to 0 ले लेना है, ठीक है, take zeta is equal to 0, because we have not given the zeta, so we have to assume that the zeta is equal to 0, so आप zeta is equal to 0 ले लोगे, तो यह पूरा term हट जाएगा, यहाँ से, तो यह पूरा हट जाए, रून का root 1 और यह y सिर्फ रजाएगा उपर, और यहाँ पे zeta यानि यह term चला गया, ठीक है, तो यह नीचे वाला सिर्फ अक्यला यह term रहगा, 1 minus omega पूर omega n का square का square, अब y की value आपके पास है, capital Y उसने देखे रखा हुआ है, वो की है 0.08 meter, 1 minus omega की value आपके पास है, 7.25, omega के n की value आपने निकाल के रखी, आपको amplitude मिल जाएगा, which is 0.172 meter, so this is how you can solve the example, just remember, आपको formula याद रखना होगा, अलग से notebook बनाई है, सारे जितने भी dom के chapter ने उसके amplitude किया, जो भी है उसका पूरा formula के list बनाई है, क्योंकि 80% example होंगे, उनने 20% theory, so ये सारे आपको formula example के अंदर, you have to use it, ठीक है, I hope आपको वीडियो पसंद आए होगा, इसको like करें, share करें, subscribe करें, have a nice day, bye-bye,